नमस्कार हिंदी साधन चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हारदिक स्वागत है आज के इस वीडियो में चायावादी युग के अन्यकाब व्यधाराएं हम पढ़ने वाले हैं इससे पहले हमने चायावादी के सभी कवियों को पढ़ लिया है तो आईए वीडियो को सुरू करता है चायावादी युग में ही कुछ ऐसे भी कवी हुए हैं जिन्होंने चायावाद या रहसवाद की परंपरा से परेहट कर भी लेखन कार्ज किया है अतेवा चायावादी युग में ही निम्न तीन स्वक्षंद धराओं का विगास होना माना जा सकता है अब उसमें तीन कौन सी स्वक्षंद धराओं का विगास होना माना जाता है वह हम इसमें देखेंगी पहला है व्यक्ति चेतना प्रधान का व्यधारा इसी को हलावाद नाम से भी जाना जाता है इसका समय है 1933 इसवी से 1936 इसवी तक तो हलावाद व्यक्ति चेतना प्रधान का व्यथा इसका समय 1933 से 1936 रहा दूसरा है राष्ट्रिये चेतना प्रधान का व्यथारा राष्ट्रिये संस्कृतिक कविता इसमें जितने भी कवी जो हुए वो राश्ट्रिय चेतना के प्रधान काव्यों को ही उन्होंने इसमें आस्रे दिया है अपने रचनाओं में तीसरा है सवस्टी चेतना प्रधान काव्यधारा या समयकित काव्यधारा तो हम बारी बारी से इन तीनो धाराओं के बारे में पढ़ेंगे तो सबसे पहले पढ़ते हैं व्यक्ति चेतना प्रधान का व्यधारा हमने यहाँ पर यह देख लिया है व्यक्ति चेतना प्रधान का व्यधारा का ही दूसरा नाम हालावाद है और इसका समय भी हमने देख लिया जब रोमान सिया स्वक्षंता वाद की प्रविर्ती अपनी चरम सीमा पर पहुँच जाती है तो वह समाज की सारी मन्याताओं, सिष्टताओं और आफचारिकताओं से अपना सम्मंध विछेद करती हुई उनमुक्त रूप से सुरा, सुन्दरी और यमन के गीत गाने लगती है डॉक्टर गनपती चंद्रगुप्त के अनुसार इस प्रविर्तियों को ही आलूच को द्वारा हालावाद कहा गया परंतु डॉक्टर गनपती चंद्रगुप्त स्वयम इसे हालावाद नाम देना उचित नहीं मानते तथा इसे व्यक्ति चेतना प्रधान का ब्यों कहकर पुकारते हैं तो व्यक्ति चेतना ये डॉक्टर गन्पती चंद्रगुप्त के दिया हुआ नाम है इन्होंने हालावाद को व्यक्ति चेतना के नाम से पुकारा है यह भी हमने देख लिया हिंदे साहिति में हलावाद का आगमन फार्से साहिति के प्रभाव से हुआ है डॉक्टर नगेंद इसे व्यक्तिवादी गिती कवीता के नाम से पुकारते हैं तो यहाँ पर हम देख रहे हैं अलग-अलग कवियों के द्वारा अलग-अलग नामों से पुकारा जा रहा है इसे भी हमें देखते हुए और नोट करते हुए आगे बढ़ना है क्योंकि परिछाओं में इससे ही प्रशन पूछे जाते हैं कि व्यक्तिवादी गिती कविता को किस लिखक ने किस कवि ने हालावाद को व्यक्तिवादी गिती कविता कहा है तो यह डॉक्टर नगेंद्र थे इनके अनुसार इस धारा के गृतिया का मुल स्वर प्रेम है इस काब्य धारा में मुख नेमन कवियों को सामिल किया गया है अब हम देख रहे हैं अभी डॉक् कभी है उसमें पहला कभी है हरिवन सराय बच्चन इन्हें हालावाद के प्रवरतक माना जाता है दूसरा कभी है भगवती चरन वर्मा तीसरे कभी है रामेस्वर सूकल अंचल चोथा कभी है आरसी प्रसाद सिह, पाँचवा कभी है नरेंदर सर्मा, छठा कभी है संभुनाथ सिह, साथवा कभी है हंस कुमार तिवारी, आठवा कभी है स्रीपाल सिह, छेम, नवा कभी है देवराज दिनेस। अब हम इन सभी कभीों के रचनाओं को बारी-बारी से दिखेंगे तो आज के वीडियो में हम दो कभीों को ही इस में लिये हैं, आगे अगले वीडियो में अने कभीों को भी रखेंगे तो सबसे पाले हम देख लेते हैं हरिवंस राय बच्चन, इनका जो जनम काल है वह है 1907 इसवी और इनका मृत्यो काल है 2003 इसवी, इनका जनम अस्थान है इलहाबाद प्रयाग और इनकी प्रमुख रचनाएं हैं, खयाम की मधु साला 1935 इसवी यहां इनकी अनुदित रचन है, अंग्रेजी की प्रसिद्ध कभी फिट जेराल्ड कृत अंग्रेजी अनुदित के अधार पर अनुदित किया गया है, मधु साला इसका समय है 1935 इसवी, मधु बाला 1936 इसवी, मधु कलस 1937 इसवी, निशा निमंत्रन 1938 इसवी, एकांत संगीत 1949 इसवी, प्रारम्भिक रचनाएं 1943 इसवी, आकुल अंतर 1943 इसवी, सतरंगिनी 1945 इसवी, बंगाल का आकाल 1946 इसवी, हाला हल 1946 इसवी, सूत की माला 1948 इसवी, खादी के फूल 1948 इसवी, मिलन यामिनी 1950 इसवी, प्रणय पत्रिका 1955 इसवी, त्रिभंगी मा 1961 इसवी, चार खे में 64 खूटे, 1962 इसवी, आरती और अंगारे, धार के इधर उधर, बुद्ध और नाच घर, जाल समेट, सोहन हंस 1981 इसवी, दो चट्टा ने, अब विशेस तत्थ हरिवन सराय बच्छन के बारे में हम देख लेते हैं, बच्छन जी के निम्न रचनाओं को छोड़ कर अन्य सभी रचनाओं में, योवन सौंदर्य एवं मस्ती के स्वर की अभिव्यक्ती हुई है, बंगाल का आकाल, सूत की माला, खादी के फूल, त्रिभंगीमा, चार खे में, चोशट खूटे, ये जो रचनाओं हैं, इन रचनाओं में योवन सौंदर्य एवं मस्ती के स्वर नहीं है, नहीं तो उनकी सभी रचनाओं में यवन संदर ये इवं मस्ती के स्वर देखने को मिलते हैं यह मुलतह आत्मा नुभुती के कभी माने जाते हैं इनको छाई रोमांस का कभी भी कहा जाता है इन्हें हिंदी साहित्य में इनको प्रबंध सिरोमनी की उपाधी प्राप्त हुई इन्हें हालावाद का प्रवर्तक माना जाता है सन 1932 इस्वी में इन्होंने अपना प्राडंभिक साहित्यक जीवन पायोनियर के संबादाता के रूप में प्राडंभिकिया था 1967 इस्वी में राजसभा सदस्य मनोनित किये गए थे इनके दो चट्टाने रचना के लिए 1968 इस्वी में सहित्यकादमी पुरसकार मिला था अब जो अगली कभी हैं वे हैं भगवती चरन वर्मा इनका जनमकाल 1903 इस्वी इनके मृत्युकाल 1981 इस्वी है जनमस्थान ग्राम सफिपूर जिल्ला उन्नाव प्रमुख इनकी रचनाएं है मधुकन 1932 इस्वी प्रियम संगीत 1937 इस्वी मानव 1940 इस्वी एक दिन पांच रंगो से मोह चित्र लेखा 1934 इस्वी यह इनकी उपन्यास है सविनय और एक नराज कविता 1984 भगवती चरन वर्मा के बारी में विशेस तथ्य है इनकी कविताओं में कई प्रकार की प्रविर्तियों का संग्रह मिलता है यथा युगबूध, व्याक्तिक सुखदूख, हर्स, बिसाध, आसा, निरासा के सांथ, समाजिक विद्रोह, निम्न बर्ग का पीरा बोध, इत्यादि इनकी कविताओं में मिलता है मस्ती आवेस एवं अहम इनकी कविताओं के केंद्र बिंदू माने जाते हैं इनकी मधुकन रचना में माधूरिय एवं ओज से परिपुर्ण रचनाओं का संकलन किया गया है प्रेम संगीत रचना में शंदर ये प्रेम मिलन विरह आदी की व्यंजना मुक्त रूप से हुई है मानव एवं रंगो से मोह रचनाओं में ये स्वक्षनता से यथार्थ की ओर आते हुए दिखलाई परते हैं कुछ आलोचकों ने इन्हें नियतिवादी कभी भी कहा है मानो संग्रह की रचनाओं प्रगतिवाद से प्रभावित है चली आ रही भैसागारी जैसी प्रसिद कविता इसी संग्रह में है इनकी रचनाओं 1971 इसवी में प्रताप पत्र में प्रकासित होने लगी थी गीत के लेखक भगवती चरन वर्मा माने जाते हैं। भूले विशरे चित्र यह उपन्यास के लिए इनको 1961 इस्वी में सहित आकादमी पुरसकार मिला था। तो आज के इस वीडियो में हमने हलावाद के प्रवर्तक एवं हलावाद के काल के समय की दो कवियों को देखा जिसमें हरिवन सराय बच्चन एवं भगवती चरन वर्मा अब अगले वीडियो में अनकवियों के बारे में हम देखेंगे। तो वीडियो देखने के लिए सभी क बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक सेर अवश्च करें चैनल को सब्सक्राइब कर ले धन्यवाद